Hello everyone, this is Prankasakse Na, your science teacher. Today we are going to start a new chapter, that is time and motion. 13 chapters start कर रहे हैं, this is time and motion. इसमें हम पढ़ेंगे, किस के बारे में, time के बारे में, कैसे हम time के बारे में जानते हैं, और motions कौन-कौन से होते हैं, किस तरह के motions हम हमारी डेली लाइफ में देखते हैं. तो first topic आता है, measurements. Measurements क्या होते हैं? हम हमारी डेली लाइफ में बहुत सारे measurements करते हैं. इसे कुछ भी चीज़, अपना weight नापना है, या फिर हम fruits, vegetables लेके आते हैं, उसका weight नापना है. इस तरह से बहुत सारे चीज़ें हम use करते हैं. तो actual measurement है क्या? measurement क्या होता है? comparison of unknown quantity with unknown quantity of the same kind. दो same तरह की चीज़ों जिसमें एक नोन है और एक अनोन है उन दोन की बीच हम compare करते हैं. उसी को हम बोलते है measurement. अब आप बोलेंगे माम यह कैसे होगा? तो आपने देखा होगा कि जो भी सबजी वाला कर आता है, हम सबजी लेते हैं. तो हम क्य किलोग्राम का है. उसी के according हम उसको एक तरफ रखते हैं और दूसी तरफ हम क्या करते हैं? वेजटेबस को रखते हैं. जो भी हमको चाहिए. जैसे एक किलो चाहिए तो हम एक किलो का बाट यूज़ करते हैं. वो हमारे लिए नोन हो गया लेकिन अनोन क्या है? वेजटेबल पीके क्या कि हमने मेज़मेंट अब सेम कैंड मतलब धोनों का हमने क्या मेजर किका वेट क्या मे подготов였 एमे מяжर कि मास्ट थे तो हमने dwunuleं का सेम नापीरी और बाट का मैपने वेड मेपन कपड़े की लंबा नापने कितना लंबा है जैसे घर होता है और कुछ चोटी इसको में नापने हैं उसको में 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 म एक किलो मिटर, इस तरह से हम यूज करते हैं, इसी तरह से अगर वेट की बात करें, जिसको हम बोलते हैं, मास, उसके लिए भी यूनिट्स होंगी, अलग-अलग कम वेट है, ग्राम में नापेंगे, बहुत छोटा जैसे गोल्ड अगर नापते हैं, मिली ग्राम में भी होता ह इस तरह से अलग-अलग कीनिट्स को हम यूज करते हैं, इसी तरह से फिर हम मेजर करते हैं, अब टाइम के लिए भी कम टाइम है, हम सेकेंड यूज करेंगे, उससे जादा है घंटे यूज करेंगे, इस तरह से उससे भी जादा है तो दिन यूज करेंगे, इस तरह से mass and time, जो कि physical quantities है, इसको हम क्या बोलते है, physical quantity, ठीक है, अब पहले के जमाने में यह सब चीज़े तो होती नहीं थी, measurement के लिए, कि हम अरे पास कोई वह है, तो पहले के जमाने में लोग क्या use करते थे इन के लिए, इन के लिए अपने हातों का पैरों का इस तरह से use करते थे, कि हम उसे नाप लें, जैसे कि यह, अब इस तरह से अगर हम कोई चीज़ नाप लें, जैसे कि यह, कितना है, इसको हम क्या बोलेंगे, इसको हम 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 बोल स्पान और पैर स्नापिंगे तो फुट स्पान ठीक है अब इनके लिए हमने क्या करा कुछ इंटरनेशनल यूनिट्स को यूज किया इंटरनेशनल सिस्टम में अगर हम जाएं जैसे कि नॉमली दो हम यूज करते हैं लेकिन वे स्फिस्टम से इस years old we use करते हें एक होता है SI units si unit तो में सिस्टम इंटरनेशनल उसमेंगे अगर हम देखें इंटरनेशनल्स जो सभी सभी कंट्रीज इसको यूज करती है जो सभी में लागू होता है वो क्या होता है? SI units, ठीके? वो सभी की standard होती है, जैसे length है, length के लिए हम use करेंगे क्या? METER का, ठीके? standard unit है ये, इसकी SI unit क्या होगी? LENTH की? METER, ठीके? वैसे तो kilometer भी होती है, centimeter भी होती है, millimeter भी होती है, लेकिन हमने जो standard unit लिया उसका, वो हमने 1.0 meter को लिया ुसी तरह से मस नाप ले लिए वToCast number ले के लिए हमने standard unit को लिया खिलोग्राम को लिया टिरिके किमे के लिए इसी तरह से अगर हम बात करें Time के लिए तो Time के लिए हम क्या लेंगे standard unit ? टाइम के लिए standard unit क्या लेंगे Second इसको हम किसे डिनोट करेंगे एस से अब यह जो मैंने लिखा है कि इनके क्या है सिंबल से जिन से हम इनको डिनोट करते हैं तो लेंद्ध को डिनोट करेंगे मीटर को M से किलोग्राम को केजी से और स्टेकंड को स से इससे हम इनको डिनोट करते हैं इस जी आपने हैं जैसे हमने देखा कि इनकी स्टेंडर्ड यूनिट्स थी है ठीक ए लेंख की मीटर होती है इसी तरह से टैम्ट्रेचर के लिए हम यूस करते हैं, जिसको हम यूस करते हैं कैल्विन ठीकिविसे टैम्ट्रेचर में दीक इन अपने फारेनाइट में आपते हैं और केल्विन में आपते हैं तो हमने जो इसके लिए ऐसा ही उनिट लिए हैं टेम्टेशर के लिए वो हमने केल्विन लिए ठीके मांस के लिए किलोग्राम को लिए हैं टाइम के लिए सेकंड को लिए हैं और लेंद के लिए मीटर को लिए हैं ठी कि हम मिजर्मेंट किस तरीके से करते हैं या करते थे ठीके पहले हमारे पास जब टॉक्स नहीं हुआ करती थी डिजिटल अभी तो बहुत सारे आगे डिजिटल भी आ गई है ठीके मैनवल भी आ गई लेकिन पहले ऐसा नहीं होता था तो फिर उसके लिए कुछ चीजे बनाई बीच में वह कनेक्टेड होता है उसमें क्या होता है सैंड भर दी जाती है ठीके मिट्टे उसमें बहर दी अब उसको ऐसे करके रख दिया फिर जैसे कि एक पार्टिकुल्र यूनित अमने टाइम कर लिया तो जब तक वह सारी रेत नीचे गरके नहीं आ जाती ठीके वह उस इस तरह की सैंड क्लोक होती है ठीके तो इसमें क्या करते है रेत भर दी जाती है और फिर उसको ऐसे रख दिया जाता है जित्ती देर में पूरी नीचे आती है उसको एक यूनित मान भिया जाता है ठीके इसी तर से हम संडाल का यूज करते हैं संडाल में क्या होता है कि एक जपुर में जंतर मनतर्न, नाम सना आपने वह एक Sun Dial है, वह क्या रचलती है। वह ताइम के बारे में बटाती है कि मतलए है। अब इसको बनवाया किस ने था? महाराजा जय सिंह सेकंड ने बनवाया था जयपूर में यह भी आपको ध्यान में रखना है लेकिन इसका drawback क्या है? वैसे तो यह accurate है, sun के according move करती है, लेकिन sun कब होता है? सिर्फ daytime में होता है इसका मतलब रात में क्या? अगर हमको रात में time का measure करना है, तो फिर हम क्या करेंगे? तब तो हम sun डाल का use नहीं कर सकती है, क्योंकि रात में तो अंधेरा होता है तो उसका drawback यह है कि वो सिर्फ दिन का time बताती है, उसकी जो निडिल होती है, रात का time नहीं बताती है सेम इसी तर से एक water clock होती है, water clock का आपको इसमें page number 188 पे दिखाया हुआ है जो यह water clock होती है, यह भी time keeping device है, यह inward और outward regulated flow of water इसमें क्या होता है, जो water का flow होता है, inward अंदर की तरफ, outward बाहर की तरफ, ठीक है inward, outward दो तरफ इसमें water का flow होता है, जिससे हम time का पता लगा सकते हैं ठीक है, इसी तर से इसको हम use करते हैं time measure करने के लिए फिर आते हैं modern time keepers, modern time keepers में क्या आते हैं, obviously clocks अभी हम जो use करते हैं, wrist watch use करते हैं, ठीक है, wall clock use करते हैं, digital clocks use करते हैं तो बहुत साइज तरह की जो भी clocks होती हैं, वो सब हम use करते हैं modern time में इसमें क्या होता है, जो quartz crystal उसका use करते हैं ठीक है, अब देखो इसके अंदर क्या होता है कि जो digital clocks होती है, जैसे कि हमारी चो normal clocks होती है, wrist watch होती है, इसमें क्या होती है इसके अंधर निडले सोती है जो मुउव करती रहती है यह तो होगया हमारा नॉर्मल दिस डिजिटल अप उसमें कोई हैंडमेंड नहीं लोता है। दिटल क्रॉप में नंबर्स यूज किया जाते है कि इसमें ये टाइम अभी आपको शो हो रहा है ठीक है डाइक नंबर से बताया जाता है इसमें आपको यह देखने की ज़रूत नहीं होती है ठीक है अब कुछ इसपोर्टिंग इवेंट्स होते हैं जैसे की गेम्स वगेरा ह अब उसमें क्या है कि इतनी देर में आपको यह कंपीट करना है जिसने कर लिया जीत कि यह नहीं किया वह रगया उसके लिए क्या यूज करेंगे तो आपको यह अब आपसमें जैसे कि आप अलाम लगाते हो ठीक है आपको सुबह आपने लगा दिया चार बज उटना अपन इसी तरह से spotting events जो होते हैं उनमें हम किसका यूज करते हैं stopwatch का ठीक है stopwatch यूज करते हैं इतनी देर में अपने आप बंद हो जाना चाहिए तो वह एक signal दिखा कि यह बंद हो गया अब बस आपका यह time इसमें जो जीत गया और जो हार गया वो हार गया ठीक है तो इसमें भ होती है कि इसमें vibration जो होते हैं अटम्स की उन पर बेस्ट होती है अटम्स के vibrations पर बेस्ट होती है atomic clocks बहुत ही accurate होती है ठीक है एकदम exact time बताती है यह atom atoms vibrate very continuously and such clocks have an accuracy level of lossing or gaining one second in more than 3000 years ठीक है इसका जो accuracy level होता है वो बहुत हाई होता है अब एक और चीज़ simple pendulum आपने दिखाऊगा कुछ जो हम दिवार खड़ी यूज करते है उसमें pendulum भी लगा होता है ठीक है उसके अकार्डिंग वी वो चलती है तो इसमें pendulum क्या होता है आपने दिखाऊगा इस तरह से एक रसी होती है रसी पर एक नीचे ball लगी होती है या कुछ भी जो आप यू ठीक है तो यह इसका क्या हो गया एक यूनिट हो गया ठीक है तो simple pendulum clock में हम इस तरह के यूज करते हैं swings the bob is made to swing in the to and flow direction it is observed that the bob completes one to and flow motion in exactly the same time ठीक है मतलब इसका यह इधर से जाने के आने का और इधर जाके आने का जो time होगा वो क्या होगा बिकुल same होगा उसमें कोई change नहीं होता है तो इस तरह से हम pendulum का भी use करते हैं अब इसमें क्या होता है amplitude amplitude of a simple pendulum कोई भी simple pendulum में तो उसका amplitude क्या होगा ठीक है तो उसके बारे में हम अभी देखते हैं इस नाव simple pendulum ठीके simple pendulum के बारे में भी बताया है मैंने आपको pendulum क्या होता है इस तरह से जिसी एक ball है रसी से टंगी हुई ठीके इसका two-end flow motion होता है आगे और पीछे के तरह ठीके अब इसके अंदर क्या होता है क्योता है amplitude ठीके अब इसका maximum displacement कितना हुआ यहां से लेकर यहां तक का तो इसको हम क्या बोलेंगे amplitude ठीके यह क्या होगिए यहां से लेकर कि इसका इसको हम बोलेंगे amplitude पर आधा है time period of a simple pendulum इसका एक time period अगर में बिच की distance जिसको हम बोलते है amplitude अब time कैसे बिच करेंगे मैंने क्या बताया यह इधर गया फे इधर आया फे इधर आया फे इधर आया अब motion क्या है ? Time और motion के बारे में हम पढ़ रहे है time के बारे में हमने सब कुछ दिखा किस किस beginner को तरहा को time मेजर किया जाता है किस किस unit में मेसर किया जाता है यह सारी चीजवे और पर चुके next आता है हमारा motion motion क्या है इसको हम इंदी में बोलते हैं गती किति स्पीड से आप जा रहे हैं इसी को हम बूलते हैं किस तरह का motion उनिफॉर्म motion ए नौन उनिफॉर्म मोशन इंन में रेक्ति लिनीयर मोशन में है में सर्कुलियर मोशन में बारे में पता करना चाहने हैं उसकी पोजिशन जो टाइम और स्मावनिक के रिय्ट्रस थि में उसे को हम क्या बोलते हैं मशन अब इसको जैसे कि कौन कौन से चीज़े होती होती है अब अर्थ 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 किया है अपने अक्सिस पर मूव कर रही है और सन के चावす में जान वर्तपर परुटाइमें और मोचन है कि दो तरीके से अपनी एक्सेस पर भी और संथे चारो तरफ में चारों मोऒ करी जाचु कोई ऊप्र में आ मोशन में आ गई जैसे कि उसका भी क्या हो मोशन उपर जाके ऐसे इस तरह से वह आएगी इसको हम बोलते है प्रजेक्टायल मोशन ठीक है वह हम आगे पढ़ेंगे अभी नहीं आएगा अपके नेक्स्ट उसमें आएगा फिर आता है फॉलिंग स्टोन ट्रेक्टि लीनियर मो आपके वह हम एग जोनीयर मोशन प्रजाए था इनए प्रजेत और सिर रिपीट कंदेंगे चेक्ट लाइग कर मतलते हैं एक हम बोलेगा कंदी मोशन प्रजार्टि किस तरह का कि इसको क्या बोलें इस चाहरे के शूर्या क्यों मौतिंगे बोलेंगे ओन फर दृक्तきますसट य कुछ fix हो नहीं है इसको हम बोलते हैं क्या random motion इस तरह से बहुत सारे तरह की motions होते हैं ठीक है अब हमने देखा कि जब हम गाडी में travel कर रहे हैं तो हम जब आगे की तरह जा रहे हैं तो बहुत जो भी चेजा हम दिखाई दे रही है तो आपन बहुत देखा है अगर किसी बी body के पॉईशन में आता time के साथ यानि वो अपनी जगा पर fix है उसकी अपनी position change नहीं हुई तो इसे हम क्या बोलते हैं position in rest तो किस position में? rest की position में है यानि कि वो move नहीं कर रहा, वो motion में नहीं है फिर next आता है अपका speed, अब speed कैसे measure करें, किसी भी चीज की speed ना अपनी है हम जैसे कहीं जा रहे हैं, अपनी bike से जा रहे हैं, अपनी car से जा रहे हैं speed क्या बदाती है, distance और time, एक unit time में measure की गई distance कैसे हम इसको लिखेंगे, speed is the distance traveled in a particular time, या in a unit of time एक unit time में आपने कितने distance measure करी, इसी को हम बुलते हैं क्या speed speed को हम S से denote करते हैं, distance को D से और time को T से इनको हम use करके क्या निकालते हैं, speed जैसे कि जितने distance हमें travel करी और जितने time में travel करी उनको अगर हम आपस में divide कर दे तो वो क्या आजाएगी, speed आजाएगी, train की speed ले लो, bike की speed ले लो, किसी भी चीज की speed, जो भी हमेन आपना है, उसकी हम distance लीखेंगे, उसको time से क्कुष को से चैनल को सिन में ऐसे वाइड शो गैज विट अब क्या है गा जायगी उसकी चैनल चाहँ अब यूनित क्या हुड इसपीड की तो किसी बीचिसकी यूनित में पर-फो ग carili की स्पीड नापनी किते लुकि अधिका नहीं जादा ईस्टेंस तो हम बढ़ी है जोटी है Sum कर सकते हैं जैसे मीटर पर सेक्ड नापने हैं किमिंटर तो हम क्या करें अब देखों वन मीटर पर इसको अगर हमें किलोग्राम पर अर में change करना है तो हम इसको किस से multiply करदेंगे? 18 आपान 5 से ठीकि? जैसे कि suppose करो कि 5 मीटर पर अर में change करना है तो 5 इन्टी 18 आपान 5 ठीकि? तो यह कितना किलोमेटर पर अर हो चाहएगा? 5 से 5 कैंस यह नहीं 18 km per hour ठीक है? अगर आपको meter per second को kilogram per hour में change करना है 18 upon 5 से multiply कर दो सेम इसी तरह अगर 1 kilogram per hour को meter per second में change करना है तो 5 upon 18 से क्या कर दो इसको multiply कर दो ठीक है? तो इसको हम ऐसे change करके use कर सकते हैं Yes ठीक है? तो यह चीज़ समझ में आगई तो सेम फॉर्मला यूज़ होगा speed equal to distance upon time Now, uniform motion ठीक है? मोशन भी दो तरह के होते है non-uniform और एक uniform ठीक है? अब uniform motion क्या होता है? when body moving in a straight line path and covers equal distance in equal intervals of time ठीक है? जब एक straight line में कोई चीज़ मूँव कर रही है? कोई body मूँव कर रही है तो वह equal distance cover कर रही है equal time interval में ठीक है? यानि 5 minute में ठीक है? जिसे 1 km ठीक है? ठीक है? फिक है तो अगले 5 minute में भी वह 1 km उसके next में भी 1 km ऐसे ही cover करती जाएगी इसे हम बोलते हैं uniform motion ठीक है? यानि continue एक ही speed से move करना ठीक है? इसके लिए जैसे कि इसके example हम लें तो hands of clock pendulum ये क्या करते हैं? same position में move करते रहते हैं ठीक है? कोई change नहीं आता है इनकी speed में इनकी speed same रहती है all time तभी हमें वह exact time बताती है ठीक है? next रहता है non uniform motion एक non uniform motion होता है जैसे कि bus की bus की speed आप देख लो बार-बार change होगी stoppage आएगा रुख जाएगी फिर चलना start होगी starting में दीरे होगी फिर जैसे कि plane road आया ठीक है? तो उसकी speed बढ़ जाएगी इस तरह से क्या होता? उसका motion होता है वो non uniform होता है यानि उनका time interval होता है उसमें उनकी speed हर बार क्या होती है? सेम नहीं रहती है जैसे कि bus, car, train, aeroplane, etc अब निकालनी है तो हम क्या करते है? अब non uniform motion है तो हम speed का पता नहीं लगा सकते है इसके लिए हम फिर यूज करते है एक formula जिसमें हम average speed निकाल लेते है उस vehicle की जैसे total distance एक stoppage, दो stoppage एक से दूसरे पर जानने में कितना उसने distance cover किया और कितना time उसको लगा उसमें उसने कितना time लिया उससे अगर हम इसको divide कर दे तो उसके average speed निकल के आती है उससे हम पता लगा लते कि यहाँ इस train की speed इतनी है इस airplane की speed है यह इस car की यह bus की ठीक है? जैसे 595 km, 600, 605 हमने 55 का इसमें क्या लिया? चेंच लिया, इंटरवल लिया है और इधर हमने minute में time ले लिया 10 minute भी इसमें 30, 40, 50 start इस तरह से तो हम यहाँ पर देखेंगे इस graph में क्या दिखाई दे रहा है 10 minute में यह कहाँ पर पहुँचा 605 km पर पहुँचा मतब हम यहां से अगर start करें 595 से अगर इसने चलना start किया तो यह 10 minute में यहाँ पर पहुचा 5 km फिर इधर इस तरह से हम इसका अगर graph लेंगे uniform speed है तो एक straight line आईगी ठीक है? अगर non uniform speed है तो फिर उसका graph इस तरह से आएका non uniform में क्या होता है? पहले starting में speed कम होती है, धरे-धरे speed बढ़ती है और फिर peak पर जाती है, ठीक है? हाई हो जाती है तो इस तरह से इसका graph आता है जिसे हम बोलते है non uniform speed ठीक है? यह distance और time की graph है इसकी जो आपके book में दीवें ठीक है? आपको